दोस्तों, buy sell signal software में आप सभी का फिर से स्वागत करते हैं। आज हम एनालिसिस करेंगे आज का हमारा इंट्राडे परफॉर्मेंस के कैसे software वर्क करता है। software का काम होता है automatically buy and sell signal generate करके आपको देना। तो software कंफर्म trade मिले तो ही आपको trade लेना है, अगर गलत trade मिले तो आपको trade नहीं लेना है, क्योंकि software के अंदर बहुत सारे software के अंदर आपको कंफ्यूजन वाली बात होगी जब साइडवे मार्केट होता है तब। पर यहाँ software आपको जो सही सिग्नल मिलेगा तो सही देगा, अगर गलत होगा तो आपको बोल देगा कि भाई इसमें trade करने की ज़रूरत नहीं है। दूसरी बात होती है hold करवाने की, कहाँ तक hold करे, कहाँ पर एग्जिट करे, वो सब इसके अंदर इंक्लूडेड है। तो कैसे काम करता है आइए देखते हैं। जस्ट डायल का चार्ट है, उसके अंदर सेल सिग्नल यहाँ पर हमें मिला है। तो ये सेल सिग्नल पहले तो डायरेक्टली हम trade नहीं करेंगे, तो चेक करेंगे कि ये सही है या फिर गलत है। तो ये सेल सिग्नल हमारा कंफर्म trade है। उसका रीज़न ये है कि सेल के बैक में देखिए तो एक down side blue confirmation arrow बना है। अगर ये एरो आया है तो हम सेल में काम करेंगे, अगर ये एरो नहीं आया है तो सेल में काम नहीं करेंगे। ये आता है तो आपको मानना है कि ये trade परफेक्ट है, अगर ये नहीं है और डायरेक्टली सेल आ गया तो आपको मानना है कि ये गलत trade है। वैसे ही तरह यहाँ पर एक बाई सिग्नल जनरेट हुआ है ग्रीन कलर का एरो, तो बाई आने पर हम डायरेक्टली बाई नहीं कर देंगे, इसका भी वेरिफिकेशन करेंगे कि ये सही है या फिर गलत है। तो इस कैसे पता चलेगा, तो बाई के बैक में जाकर हम चेक करेंगे, अगर ऐसा ब्लू कलर का एरो ऊपर की साइड बना है तो हमें मानना है कि ये बाई सिग्नल है वो परफेक्ट है, कंफर्म है, हम इसमें trade करेंगे। तो ये कंफर्म है। अब एग्जिट कहाँ पर करें, क्योंकि आपको तो एक टारगेट दिया जाता है, तो टारगेट पर हम एग्जिट नहीं करेंगे, आपको एग्जिट जब एग्जिट करवाता है तब करेंगे। जैसे कि यहाँ पर उसने एक डाउन साइड एरो डाला, मतलब कि आपको क्या कर देना है, एक एग्जिट का पॉइंट डालकर आपको एग्जिट कर देना है। अब कभी-कभी मार्केट बहुत ऊपर चला जाता है, तब software का क्या रिएक्ट करता है। मैंने लास्ट वन वीक से मैं लाइव इवेंट में बोल रहा हूँ nifty एंड banknifty को hold करने के लिए। क्यों बोल रहा था, क्योंकि software ही बोल रहा था कि भाई आप hold रखिए, मार्केट ऊपर ही जाने वाला है। देखिए यहाँ पर एक बाई सिग्नल दिया, बाई के बैक में एक ऊपर की साइड का ब्लू एरो दिया, इसका मतलब ये हुआ कि ये बाई सिग्नल है वो कंफर्म है। बाई के बैक में ऊपर की साइड का एरो था इसलिए बाई कंफर्म था। अब आगे जाकर software ने क्या बोला, देखिए यहाँ एक ऊपर की साइड का एरो डाला, मतलब कि ये और ऊपर जाएगा, आप hold रखिए। अगले दिन भी बोला, अगर आप इंट्राडे ट्रेडर है तो आप यहाँ से री एंटर कर सकते हैं, अगर पोजिशनल है तो तो आप कंटिन्यू रुके ही है। यहाँ भी बोला कि ये और ऊपर जाएगा, hold रखिए। यहाँ भी बोला और ऊपर जाएगा, hold रखिए। यहाँ भी बोला और ऊपर जाएगा, hold रखिए। यहाँ भी बोला और ऊपर जाएगा, और ऊपर जाएगा, और ऊपर जाएगा, और ऊपर आ जाएगा। अब ये आने से क्या होता है, आपका कॉन्फिडेंस इंक्रीज होता है आपको hold करवाने में।
कि भाई अभी भी ऊपर जाने वाला है, हमें hold करना है। तो ये आपको बार बार आपको क्या देता रहता है, सपोर्ट देता रहता है कि don't worry, hold your position, आपको मार्केट में कंटिन्यू hold ही रहना है। जैसे बार बार आपको बोलने से कॉन्फिडेंस इंक्रीज होगा, इंक्रीज होता है। और आपको एग्जिट कहाँ पर करना है, तो जैसे ही डाउन साइड एरो हमें मिले तब हम तुरंत एग्जिट कर लेंगे। देखिए तो यहाँ पर हमें एक डाउन साइड एरो मिल गया, मतलब कि हम एग्जिट कर लेंगे। अब यहाँ पर एक सेल भी आ गया, तो आज हम सेल करेंगे। अब कल की मार्केट में देखेंगे कि कितना नीचे जाएगा। तो जब तक आपको hold करवाता है तब तक आप कंटिन्यू hold करते रहिए, क्योंकि मैक्सिमम profit दिलवाने की कोशिश आपको software करता रहता है। हमारा दूसरा भी वेरिफिकेशन रहता है सीट नंबर टू के अंदर। वो सीट नंबर टू के अंदर हमें चेक करना होता है कि ये जो ट्रेड लाइन बनी है वो ट्रेड लाइन से मार्केट ऊपर होनी चाहिए बाई के अंदर, तो ऑलरेडी थी, तो मतलब कि ये डबल कंफर्मेशन trade था। इसलिए मैं बार बार आपको बोलता रहा हूँ कि भाई आप कंटिन्यू hold रखिए। आप चाहे तो हमारा लास्ट वन वीक का वीडियो चेक कर लीजिए, लाइव इवेंट चेक कर लीजिए, मैं उसमें continue Nifty and bank Nifty को बाय करवा रहा था। फिर भी अगर आपको कुछ इस कंफर्मेशन के बारे में, software के बारे में कुछ नहीं पता चलता है तो आप हमें कांटेक्ट करिए, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारा नंबर अवेलेबल है। धन्यवाद दोस्तों, कल फिर से मिलेंगे लाइव इवेंट के अंदर। जय हिंद।